नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Bhartiya Vlogger पर। जिस तरीके से सुबह की हुई घटना के बारे में आप लोगों को पता चला और विस्तार पूर्वक हमने एक अच्छा लाइव सेशन रखा और उस लाइव सेशन के अंदर दी गई जानकारी अब आगे आने वाले टाइम के लिए बहुत कुछ बता के गई है। उम्मीद है आप लोगों ने वो जानकारी ज़रूर देखी होगी। जिन लोगों ने नहीं देखी है, मैं आई बटन के अंदर लिंक लगा देता हूँ, कृपया इस जानकारी को संपूर्ण अवश्य देखें और जानें कि किस प्रकार से परिवर्तन हमारे द्वार पर खड़ा है और उस परिवर्तन को हम अपना रहे हैं, देख रहे हैं। और अब आगे आने वाले टाइम के बारे में जैसा मैंने वादा किया था सुबह, वैसे ही मैं आप लोगों के पास में वो पांच प्रिडिक्शन जो आगे आने वाले टाइम के अंदर सत्य साबित होती हुई नज़र आने वाली है और ये प्रिडिक्शन जल्द से जल्द सत्य साबित होगी आप लोगों के सामने। तो बिना स्किप किए एक एक बात को ध्यानपूर्वक सुनते हुए, समझते हुए और इस वीडियो को एक सतर्क वाणी के रूप में देखते हुए कृपया ध्यान दीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर दी गई जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, तो स्किप मत कीजिएगा, ध्यानपूर्वक सुनिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि सब्सक्राइब करने से मेरे को सपोर्ट मिलता है और आप Bhartiya Vlogger फैमिली का हिस्सा बन जाते हैं, एक ऐसी फैमिली जो कि भविष्य में होने वाली घटनाओं के बारे में पहले से जानकारी प्रदान करती हो। तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। सूर्य ग्रहण का दिन आज 2 अक्टूबर, एक ऐसा ग्रहण जो 2005 में लगा था और उससे पहले भी लगा है कई बार ये ग्रहण, क्योंकि ग्रहण अपने आप में एक अलग प्रकार की युति क्रिएट करते हैं, एक अलग प्रकार की संभावित समय को हमारे सामने निकाल करके लाते हैं, जिसमें अच्छे और बुरे दोनों ही प्रभाव हम लोगों को देखने को मिलते हैं। कुछ ग्रहण हमारे लिए बहुत अच्छे होते हैं, कुछ ग्रहण हमारे लिए ख़राब होते हैं। तो ये जो ग्रहण है, इस ग्रहण के कारण देश और दुनिया में बहुत सारी चिंताएं बढ़ती हुई नज़र आती हैं। सूर्य ग्रहण नौ राजाओं के, ये नौ ग्रहों के राजा हैं सूर्य। भारत की कुंडली में भी इनका बहुत बड़ा योगदान है और भारत के साथ साथ संपूर्ण मानव जगत के अंदर संपूर्ण लोगों के ऊपर सूर्य का बहुत बड़ा योगदान रहता है। सूर्य अगर अपना तेज प्रताप देते हैं, बहुत ज़्यादा तेज देते हैं, तो हम लोग जलने लगते हैं। आप देखिए, हमसे ये सहन नहीं हो पाता कि इतनी गर्मी ये हम लोगों को प्रदान करें, और अगर सूर्य ना दिखाई दे तो उस दिन के मौसम के अंदर हुआ हुआ बदलाव हमारे को सर्द और ठंडियों के अंदर भी फंसा सकता है। तो अब जो ये ग्रहण की उत्पत्ति हुई है, इस समय के अंदर एक ऐसा समीकरण बन रहा है, एक ऐसी युति बन रही है जो तबाही की बात हो रही थी, वो तबाही की बात आगे आने वाले टाइम के अंदर सत्य साबित होती हुई नजर आती है। अब पांच प्रिडिक्शन में पहली प्रिडिक्शन, जितने भी किसान भाई हैं हमारी, उन किसान भाइयों के ऊपर इस समय का, इस ग्रहण का, इस पड़ाव का बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता हुआ नजर आने वाला है। खास तौर के ऊपर फसलों के ऊपर, खाने की चीज़ों के ऊपर, फसलों के ऊपर बहुत बड़ा कारक बनेगा ये ग्रहण, जिसके कारण कई जगहों के ऊपर नुकसान होता हुआ, खाद्य पदार्थ, खाद्य सामग्री का महंगाई दर बढ़ता हुआ और खाद की समस्या होती हुई हम लोगों को आगे आने वाले टाइम के अंदर देखने को मिल सकती है। दूसरी प्रिडिक्शन की अगर मैं बात करता हूं तो इस समय में कुछ ग्रह ऐसी युति बना रहे हैं जो कि बीमारियों को बढ़ाने वाली युति है। इस समय के अंदर आप लोगों को हार्ट रिलेटेड समस्याएं, कई प्रकार के इन्फ्लुएंजा वायरसेस जो इन्फेक्शन क्रिएट करें, खास तौर के ऊपर चेस्ट इन्फेक्शन और नोज इन्फेक्शन क्रिएट होता हुआ हम लोगों को नजर आए, ये आगे आने वाले टाइम के अंदर बड़े कारक बनते हुए नजर आते हैं। तीसरी अगर मैं बात करता हूं तो मैं बात करता हूं हमारे राजनीति की। राजनीति सत्ता, सत्ता के अंदर होता हुआ बहुत बड़ा बदलाव, सत्ता के अंदर बैठे हुए लोग जो उच्च पदों के ऊपर हैं, खास तौर के ऊपर सरकारी पावर के अंदर है, या इनके पास में ऐसी कोई पावर है जो जनता के लिए कारक बन सकती है किसी भी प्रकार के कार्य करने का, ये सुपर पावर के अंदर रहते हुए लोगों के लिए अब चिंताएं बढ़ने वाली हैं। आंतरिक मुद्दे इनके निकलते हुए सामने आते हुए दिखाई देंगे। किसी न किसी प्रकार के विवाद, कोर्ट केस के अंदर ये लोग फंसते हुए नजर आते हुए दिखाई देंगे और आप लोगों के सामने पक्ष और विपक्ष के मुद्दे इस प्रकार से उठेंगे जो जनता के लिए भलाई का काम करने वाले हैं। मतलब जो छुपी हुई सच्चाई थी वो हमारे सामने निकाल के आने वाली है और इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको मिलती हुई आने वाली है। सुपर पावर की अगर मैं बात करूं तो विश्व के अंदर बनता हुआ सुपर पावर जो अपना आधिपत्य इस विश्व के ऊपर बनाता है, दिखाता है, वो इस समय गहन चिंता में, कई प्रकार की गंभीर परिस्थितियों में, हानिकारक परिस्थितियों में फंसता हुआ नजर आता हुआ दिखाई देगा। इसके बाद में, इस साल के बाद हमारे पास में आगे आने वाले टाइम के अंदर जैसे ही इनके चुनाव मिलते हैं, चुनाव होते हैं, उस चुनाव के बाद में होने वाली गतिविधियां खास तौर के ऊपर इस देश के लिए बहुत बड़ी चिंता का कारण बनेगी। अर्थव्यवस्था की मार से जूझता हुआ ये देश दिखाई देगा। इसके ऊपर संपूर्ण वीडियो लेके आऊँगा मैं आप लोगों के पास में।
क्योंकि आने वाली समस्या अब दिखाई दे रही है तो बताना आप लोगों के लिए ज़रूरी है, तो ज़रूर बताऊंगा उसको। चौथी प्रिडिक्शन, अब ये वाला ग्रहण वो समय निकाल के लेकर के आएगा, खास तौर के ऊपर उन देशों के लिए, उन अरेबियन कंट्रीज़ के लिए, उन खाड़ी देशों के लिए जो आपस में विवादित परिस्थितियों में फंसते हुए नजर आए। और 2025 को जो 2005 के अंदर घटना घटित हुई थी, वो घटना 2024 में ट्रेलर के रूप में देखने को मिले और एक बार फिर से 25 को रिपीट, 25 के अंदर वो रिपीट होती हुई दिखाई दी। तो आप समझ लीजिएगा कि अरेबियन कंट्रीज़ के लिए समय ख़राब आ गया है और अरेबियन कंट्री एक दूसरे के साथ में विवाद करेंगी, एक दूसरे के ऊपर भरोसा खोती हुई नज़र आएंगी और किसी ना किसी गंभीर परिस्थितियों में फंसती हुई नज़र आती हुई दिखाई देंगी। पांचवा और आखिरी कारक लीडर्स की बात करी है तो नेचर को कैसे भूल सकते हैं। नेचर, नेचुरल क्लेमिटीज़, भूकंप, जल वाली जगहों, जल वाले क्षेत्रों के ऊपर पड़ने वाली कठिनाइयाँ, इस ग्रहण के कारण जल के ऊपर होता हुआ असर, जल के कारण उत्पन्न होने वाली पीड़ा कई प्रकार की परेशानियों में हमें डालती हुई नजर आएगी। खास तौर के ऊपर कई ऐसे आइलैंड जिनमें भूकंप की संभावनाएं हम लोगों को देखने को मिले, कई ऐसी जगहें जो भूकंप से पीड़ित हों, जहां पर अत्यधिक भूकंप आते हैं, खास तौर के ऊपर ज्वालामुखी वाली जगहों पर भी भूकंपों का आना, ज्वालामुखी में विस्फोट होना बड़ा अब आगे आने वाले टाइम के अंदर हम लोगों को होता हुआ दिखाई देगा। तो ये पांच महत्वपूर्ण प्रिडिक्शन, पांच महत्वपूर्ण जानकारी जो अब अक्टूबर के माह से मैंने आप लोगों को बताई है, क्योंकि ये महत्वपूर्ण महीना है जो कारक बना रहा है कुछ नई युतियों का, कुछ कारक बना रहा है ऐसे गोचर का जो हमारे सामने ग्रह उत्पन्न कर रहे हैं, दिखा रहे हैं ट्रांजिट हमारे को। कई ग्रह रेट्रोग्रेड चाल चल रहे हैं तो कई ग्रह वक्री से फिर मार्गी होते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन इनका असर देश और दुनिया के ऊपर पड़ने वाले प्रभावों को हमारे सामने जरूरी और ज़रूर दिखाता है। उम्मीद है आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जो लोग अपना अपॉइंटमेंट प्रोसेस कराना चाहते हैं, नीचे चल रहे नंबर के ऊपर प्रोसेस करा सकते हैं। आप लोगों ने पूछा था कि भैया लाइव में नंबर नहीं दिखाई देता है, लाइव में नंबर नहीं दिखाई देता है, लेकिन इस वीडियो के नीचे चल रहे नंबर के ऊपर आप व्हाट्सएप पे मैसेज करके प्रोसेस करा सकते हैं। कृपया फ़ोन कॉल ना करें, फ़ोन नहीं उठाया जाता है और फ़ोन के ऊपर जवाब नहीं दिया जाता है। जब आपका अपॉइंटमेंट प्रोसेस हो जाएगा, मैं स्वयं आपको कॉल करूंगा और उस समय के ऊपर जो टाइम आपको दिया जाएगा उस समय पे कुंडली का विश्लेषण करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। जय श्री कृष्णा, जय माता दी। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो, एक नए घटनाक्रम, कुछ नई ग्रहिक परिस्थितियों को आपके सामने लाते हुए, बताते हुए आपके अपने चैनल Bhartiya Vlogger पर। जय श्री कृष्णा, जय माता दी।